Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, कैसे हैं सबी लोग I hope अच्छे होंगे, चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और interesting stories लेकर आई हूँ I hope आपको पसंद आए तेरों को मारना होता तो जबर सिंग का निसाना नहीं चुकता जब डायलोग ने मचाई संसनी जुबान पर चड़ गया था विलेन का नाम जिस एक्टर की हम बात करे हैं उन्होंने अभिताब बच्चन धर्मेंदर समेथ तमाम स्तितारों के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर किया है लेकिन क्या आप जानते हैं कि लीड भूमिका में ना होने के बाद भी उन्होंने बराबर की टक कर दिये करियर की शुरुआत खलनाया के तौर पर करने के बावजूद उन्होंने मुख्चे भूमिकाओं में कई यादगार और सफल फिल्में दिये आज जिस फिल्म की हम बात करें वो फिल्म साल 1971 में रिलीज हुई थी बॉलिवुड हो या साउथ स्टार्ट कई सितारे ऐसे हैं जो अपनी भूमिकाओं को दोहराना पसंद नहीं करते वहीं कुछ ऐसे भी हैं जो एक ही जैसी भूमिका में नजर आते सत्तर के दसक में जब एक से बढ़कर एक सितारे पर एंट्री कर रहे थे तब एक हीरो विलन के किरदार में नजर आय था फिल्म में दिगज एक्टर भी थे लेकिन इस विलन के आगे उनकी अदाकारी कमजोर पड़ गई थी फैंस ने उन्हें लीड हीरो के तोर पर जो प्यार दिया उससे कई ज़्यादा प्यार उन्हें विलन के अफ्तार के रूप में मिलाता साल 1971 में राज घोसला के निडेशन में एक फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम है मेरा गाउ मेरा देश फिल्म में धर्मिंद के साथ एक और दिगज एक्टर नजर आये थे जिन्होंने अपने करियर में कई ब्लॉक्वस्टर फिल्में दिये फिल्म में डायलॉक्स इतने फेमस हुए थे कि आज भी लोग उन्हें याद करते हैं ये एक्टर कोई और नहीं बलकि विनोध खन्ना है फिल्म मेरा काउ मेरा देश में जहां धर्मिंद फिल्म के लीड हिरो के रूप में नजर आये थे विनोध खन्ना के डाकू के किरदार में नजर आये थे उन्होंने अपने किरदार से धूम मचा दी थी और वो एक दौर आया जब कई सारी फिल्में डाकूओं के आसपास लिखी जाने लगी विनोत खन्ना की फिल्म में डायलॉग तो काफी पॉपुलर हुए थे जबर सिंग ने दो ही बाते सीखे एक मौकी का फायदा उठाना और दूसरा दुस्मनों का नास करना तेरों को मारना होता तो जबर सिंग का निसाना नहीं चुकता ऐसे कई फिल्म के सबसे चर्चे डायलॉग थे मेरा गाउ मेरा देश की कहानिक शातिर मगर महदुर चोर अजीद के इर्दगिर्द घूमती है जिसे पूर फोजी हवलदार मेज़ा जसवन सिंग एक चोरी के आराउप में ग्रफतार करवा देता है जेल से छूटने पर जेलर की सला मानते हूँ अजीद उसी फोजी के पास काम मांगने उसके गाह हो जाते है वहाँ उसे पता चलता है कि उसके इलाके में दुर्दान डाकू जबबार सिंग का आतंक फैला हुए अजीद जबबार को खत्म करने का बीड़ा उठाता है जिसमें जस्वन सिंग उसकी मदद करता है और ट्रेंड करता है उसको विनोध खन्ना की आखों का एक्सप्रेशन साथ ही फिल्में उनके चलने का अंदाज फिल्में ऐसे थे कि लोग उनके इस किरदार के दिवाने उगए थे फिल्म की कहानी जितनी दमदार थी ठीक उसी तरह फिल्म के पांच गाने सुपरिट हुए थे फिल्म के सबी गाने लता मंगेश करने गाय थे लेकिन एक गाने में रफी सापने भी उनका साथ दिया था इस फिल्म की एक और खास बात ये थी कि फिल्म में हिरोईन दो ही गानों में नजर आई थी ये उस दौर की पहली फिलिम थी जिसमें हीरो हिरोईन से जादा विलन के किरदार को नोटिस किया गया था फिल्म में विलन हीरो हिरोईन को मात देकर सारी लाइम लाइट लूट ले गया था इस फिलिम से विनोत खना का करियर चमक उठा था मेरा गाउं मेरा देश का संगीत लक्ष्मी कांत प्यारे लान ने दिया थो और गीत आनन्द बक्षी ने लिखे थे फिल्म का संगीत हिट रहा था और आज भी इसके गीत लोक प्री है अपनी प्रेम कहानिया कुछ कहता है सावन मार दिया जाए ऐसे गीते हैं जो आज भी सुनने वालों को मध्धोस कर देते हैं आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें थैंक्स वर वाचिंग बबाई जैश्री राम